दिल्ली से है राजु स्वागत है आपका मेडम नमस्ते जी नमस्कार मेडम मेरे आद तीन चार सवाल है बताईए माम पहले तो मेरे जलन बहुत हो रही है दस पंदरा दिन से छाती में बहुत जलन है मतलब ठंदा दूद ले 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 तो दस मिनट बंद हो जाएगी फिर जलन हो जाएगी ठीक है तो मैं ना गॉंसिया ले रही थी मतलब पहले देड़ चुटकी मतलब लेती हूं डो टाइम अरे एक गैस का पौडर बनवाए था हकिम जी ने वो आवला दो सो ग्राम आवला अरजी मेती आवला मेती धनिया सौफ और वो क्या करते हैं जैतुन का नमक मिला के पता नहीं मेरे जलन क्यों हो रही है दूसरी बात यह है कि मेरे दर्द तीस साल की उमर से है अब मैं छ्यासर साल की हूँ तो मेरे कमर की हड़ी भी निकल गई है पीछे की और ना मेरी हाइट भी कम हो गई है अच्छा कुछ फाइदा है दर्द में? दर्द में कभी तो हकीम जी इतना फाइदा हो जाता है कभी इतना दर्द हो जाता है क्यों पूंचो मत्या तो मैं दो दिन से आपके वहां पर संस्ता पर फोन कर रही थी तो कल एक तो कह रहे थे कि सिकाई कर लो मैं कि मेरे दर्द होता है तो मैं बेचेन हो जाती हूं नीली नसे चमकने लगती है पैरों की तो मैं सिकाई वो बिजली से सिकाई नहीं होती आज कर लेते हैं तो उससे कर लेती हूं तो थोड़ा आरा मिल जाता है मैं सो जाती हूं फिर तो कर लो फिर कल मैंने शाम को फॉन कर रहा मेरे जलन बहुत है हाकीम जी बहुत जादा जलन है, इस टेंबी मेरा बहुत जलन हो रही है, तो क्या कहते है, वो कहने लगे कि हाकीम जी के पास तुमारी फाइल है, उन्होंने तुमारे लिए दवाई बनवा दी है, मतलब तो तुमारा घर जाने वाली है दवाई तो एडरस दो, कि हाकीम जी न मतलब मेरे जलन भहुत है थोड़ा में बताओ क्या मैं पॉर्टी के लिए मैंने आप से कई कि मुझे मॉर्णिंग में मेरा पेट साफ नहीं होता है चौब इस घंटे में कभी भी हो जाता है हाला कि मैंने आरंडी का तेल भी पी रही लेती हूं अपते में एक वार अर बेल प अच्छा देखिए गैसी डिटी होती है किसी किसी को बहुत ही जटिल होती जैसे आपको है आप ऐलोपेटिक दवा भी साथ में ले सकते हैं कोई आपकी दवा चल नहीं होगी वह आप छोड़ दिया स्याद आपने तो वो भी साथ में ले सकते हैं अर्जेंट तोर पर आप अलोपेटिक लाज भी ले सकते हैं खुशी है कि आपको फाइदा हो रहा है और क्योंकि यह 30-30 साल पुराना मर्ज है इस मर्ज में कमस कम 5-7 महीने तो आपको हमें देने चाहिए और कोई भी समस्या हो बुखार आए तो बुखार की दवा लो एसीड हो तो एसीडिटी की द दवाएं भी आती है तो वह आप फॉरण ले लिया करो लेकिन यह इलाज छोड़ो मत इससे आने वाले वक्त में आपको बहुत ज्यादा फाइदा होने वाला है इन दवाओं में बस एक ही बुराई है कि थोड़ा थोड़ा फाइदा करती है आप सिकाई करना चाहो तो कर सक सकते हो उससे आपको रहत मिलती है लेकिन आप दो तीन महीने और दो दवा मत छोड़ो चाहे कोई भी बीमारी हो उसका अलग से इलाज ले सकते हो अलोपैतिक लेकिन यह जब कोर्स शुरू किया तो इससे पूरा करके ही छोड़ना मुझे अच्छा लगएगा जब आप दो हमारी दवाई दीरे दीरे सिस्टम ठीक करती है अलोपैतिक दवाई फॉरन फायदा करती है तो फॉरन फायदे की भी आप कोई भी दवा ले सकते हैं मेरी दुआ के साथ कि आपको जिल्दी फायदा हो जाए आदाब अगले कॉलर है सुल्ताना महराश्ट्र से स्वागत है आपका हालो जी नमस्कार फर्टीन सवाल करना था जी बात कर आज भी इसकते जी सुल्ताना बात हो रही है मैं हाजीर हूं बताई है अस्वालेकूं मैं दो तीन साथ उसमें चाती हूं है हमारी बेहन है उनको वो है उनकी उमर है पत्तिस साल तो उनको ने सफ़ेद पानी की शिकायत है ठीक है तो उसके लिए क्या आपको और और सवाल करिए एक साथ जवाब दे दूए हर सवाल है छोटी बच्ची है तीन सा जाल की वह बिस्तर में पेशाब करती है नीन में पेशाब हो जाता है इसको ठीक है और बताई एक छोड़ा लारका है छे साल का उसके हाइट में बढ़ रही है ठीक है अच्छा देखिए लिख लीजे और समझ लीजे और दवाएं असली लेना जो बच्ची पेशाब करती ह उसके दूद दरूब पीती होगी तो उसके दूद बे एक चुटकी या दो चुटकी खशखाश पीस के खुबारिक पीस के मिला दिया करिए और एक दिन में एक अखरोट किलाईए उसको फाइदा होना मुम्किन है जिन बहन को वाइड डिस चार्ज की शिकायत है तो एक ब एक आता है गौन चिलगोजा गौन चिलगोजा यह महिलाओं के लिए बहुत ज्यादा फाइदेबन साबित होता है पुर्शों के लिए भी जिन को भी सफेद पानी सेलान एजरियान मर्दों को भी होता है यह तो यह गौन चिलगोजा एक रौ माटेरियल है कच्ची दवा ह है इसको पौडर बना लें और एक चम्मच इस सब गोल की बहुत सी दूद में मिला दें और हिलाते रहें उसे गांटे ना पढ़ने दें और एक चुटकी याद रखें सिर्फ एक चुटकी चौबीस गंटे में बस एक चुटकी गौन चिलगोजा इसमें मिला लें शुगर न अब बस एक चुटकी घंटे बस एक खुराक ले सकते हैं और विने अपने यह रो मैटेरियल तो है और मैने अपने जीवन में ऐसा यह नशका लेंखा जो जैसे टाका लगा देते हैं ना कहीं पर तार जोड़ देते हैं ऐसे ब्लीकुर टाका सा लग जाता है और फिर बच् daí कि हाइट ट्री बढ़ रही है, उसके लिए एक और राऑःे लाता है, सफएद गौनंवरिंगा, ऑइजा ख्यार रहे, कि हम जब दूकानदार से मांगते हैं सफेद गौन मोरिंगा तो वो लाल दे देता है कोई पीला दे देता है लाल और पीला नहीं सफेद वाला ही लेना है गौन मोरिंगा और आदा गिराम दूद में मिला के बच्चे को सुबा प्लादिया करें और बहुत बहुत जुद्वत हो तो शाम को भी आदा गिराम दूद आपको भी नमस्कार आदाव जैहिर स्वागत इसके पहले भी आपके बात वेटी अधिम साथ जी और मिसेज के बारे में बताया था गुतने में उन्से तकलिफ था तो आपने जो दवाई बताय थी किस आपने है गौन सिया सर और इसके लिए कुछ और कुछ और गौन मोरिंगा और जैतिन सिर्का मंगाता मैं सर तबियत कैसी है आपकी पत्ने की लेकिन ये दवाई कैसे लेना ये इसमें लेजाने की था अपने बताता भी शुरू नेगिए आपने आप अपको बताएं नहीं ने किसी नहीं बताएं नहीं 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 प्रवार करूंगा फिलहाल आप लिख लीजे और लिखिए जिए गउन सिया है काला गाला गउन इसको पॉर्डर बनाने और आदा आदा ग्राम खाने के बाद पानी से या कम चरबी के दूद से खाने के बाद ले दो बार नाशते के बाद और रातों खाने के बार ये इनके जोड़ों के दर्द के लिए कमर में दर्द हो नसों में हो कहीं भी दर्द हो मेरी रुभावे इस से बहतर कोई निसका रॉ मैटेरियल में नहीं है आप इने देना शुरू करें आधा आधा गिराम गौंसिया गौंद मौरिंगा एक गिराम बस लेते हैं एक साथ भी ले सकते हैं और ये पानी में मिलाकर ढूद बनाकर थोड़े से या नारील पानी के जो बालिग लोग हैं यानि जो 18-20-22 साल से जादे के हैं वो एक गिराम ले सकते हैं रोजाना और जयतुन का सिरकाप पर ज़रूत के मुताबिक एक बार या दो बार दो दो चमच पीना बहतर है खाने के बाद पीना बहतर है ये रेखा कोटवानी जो ज़ड़ गई है हमारे सा sort स्वागत है आपका अलो जी बताहिए मैम ब्रिधा कोटवानी बोल गई हूार मुझे स्वागत है रेखा जी आपका स्वागत है आपका नाम तो बहुत शुर है बताइए क्या सवाल है बहुत ज्यादा सोजन थी हम वो तो उतर गई हम पर तरह दूस प्राम में बहुत ज्यादा कितने दिन से ले रहे हैं रेखा जी आप दवा मैं पंद्रिक ठीक रेखा जी हाँ इस सूजन उतरिये अब दर्द जाना चाहिए और दर्द के लिए पांच दर्द की दवा साथ में लें इसने थोड़ा दर्द बढ़ा दिया और सूजन खतम कर दी है पांच दिन तक दर्द की दवा इंगलिज दवा ऐलोपैटिक दवा साथ में लें दोनों टाइम और पंदर दिन बहुत जादा नहीं होते यह जितनी दिन दवा है आपको इतनी ख कर रहे हैं भगवान से मदद मांगें ऐसा वेस्टन ट्वालेट इस्तेमाल करें कुर्फी वाला शोचाले मेहनत बिल्कुल ना करें जैसे जाड़ू पहुंचा बिल्कुल ना करें और बस तीन महीने दस दिन आप हमें दें यह जो गौन सिया आपको पहुंचा है यह तीन म अग्वान से मदद मांगें मैं भी आपके लिए दूआ करता हूं कि आपको फाइदा हो जाए अगले कॉलर है मद्य प्रदेश से स्वागत है आपका अलो जी आपका नाम क्या है अपका सवाल सांस फूलती है हाँ उम्र कितनी है दुरक्षी ब्यासी अच्छा दिखिए सांस दो वजा से फूलती है अगर किसी को नजला खांसी बलगम चींके कफ होता है अगर यह आपको रहता है तो समझ दिए फिपड़े की वज़े से यानि लंग्स की वज़े से सांस फूलती है और ये नहीं रहता तो फिर दिल की वज़े से फूलती है इस उमर में हमें हार्ट ब्लॉक की चो जाते हैं जो दिल की रगों में चर्बी भनने को कहा जाता है इसके लिए डॉक्टर्स आपरेट कर देते हैं सजरी कर देते हैं और अगर आपको ये रोग है तो आप जैतून का सिर्का दो चम्मच सुबा दो चम्मच शाम जैतून का असली सिर्का ले रहा नकली बहुता आते हैं और दो चम्मच जैतून का सिर्का एक ग्लास पानी में डालें और एक चुटकी खाने का सोड़ा उसमें डालें सुबह नाच्टे के बाद पी लें और रात को खाने के बाद ये सिल्सला आप तकरीबद चार-पांच महीने तक कायम रखें तो आपको फाइदा मुम्किन है